कि इसके अंदर इंग्रिडेंट्स की बात करें तो इंडेक्टरॉल और ग्लाइको पेरोनियों में इस तरीकी के इसके अंदर इंग्रिडेंट्स दिये हुए हैं तो इसका इस्तिमाल हम COPD वाले मरीज यानि Chronic Autoptic Pulmonery Disorder वाले जो मरीज हैं उनकी इस्थिति में सुधार करने के लिए इस quedra inhaler को इस्तिमाल में लाते हैं, इसके अलावा इस inhaler का इस्तिमाल यानी bronchitis वाले जो मरीज हैं, उनकी इस्तिदी में सुधार करने के लिए भी, हम इस quedra inhaler को इस्तिमाल करते हैं, तो यो इसके अंदर इंडेक्टराल जो इंडेडेंट दीया हुआ है उसका जो इस्तिमाल है अस्त्मा वाले जो मरीज और परोनिक अस्तरप्ट्रिक पल्मोनरी डिसोडर वाले मरीज की सिदियम सिरार करने के लिए करते हैं इस्तिमाल और Glycoperonium इसके इंदर दिया है तो Glycoperonium का जो इस्तेमाल है मुह गला और वायु मार्ग यानि दौरा बता रहा हूं मुह गला और वायु मार्ग में यानि और पेट में acid की जो मात्रा है उसको गटाने के साथ-साथ यानि बेहोसी के लिए भी हम यानि एनिस्थीसिया के तौर पर भी हम glycoperonium को इस्तिमाल में लाते हैं तो यहाँ capsule आप यानि अगर अस्तमा वाले जो मरीद है या फिर स्यूपीड वाले मरीद है वो डायरेक्ट मेडिकल स्टोर से इस तरीके इन्हेलर यानि इस स्क्वेड्रा वाला इन्हेलर है उसको इस्तिमाल ना करें क्योंकि glycoperonium से आपको हो सकता है कुछ मरीद को बेहोस यानि उनको यानि सरावी जैसे उनकी हालत हो जाए उनको ज्यादा परिशानी हो तो अगर प्रिस्क्रिप्टर में अगर आपको दिया है किसी डॉक्टर ने तो ही इसकी इस्तिमाल करें अन्यथा ना करें या फिर इस तरीके के मरीद जिनको दमा की समझ्य है दमा का मतलब इस तरीके मरीद की सांस लंबे समय तक यानि आदा गंटा एक गंटे तक regular उसकी फूल भी रहती है तो इस तरीके के मरीद यानि स्क्वेट्रा को इस्तिमाल ना करें या फिर एलर्जी वाली जो मरीद है जिनको पहले से ही या फिर गडी साउधानी से रिकी के प्रोड़क्त को इस्थिमाल करें तवाईयों को मार्केट सब्सक्राइब की बात करें तो के सूल की मार्केट रेट आप को मार्केट मैं यारी 2200 से लेकरर Cottage rust होगी और two- provides और पार हएं परसेंट आपको डिस्काउंट मिल जागा तो रुण सकता है आपको 2203 रुपए ल, फिर हम आप किसी आथ से फिलिप्कार्द या फिर an racism तो आप मंगवा रहे हैं या फिर होल सेल की जो मार्केट है उससे आप लेंगे तो अंतर आपको मिल सकता है वरना इसकी मार्केट रेड चोविस सो या धाई यार के बीच में है तो बस आज के लिए इतना ही धन्यवाद